Hello and welcome friends, open office writer सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं और आज की ये वीडियो है ओपन ऑफिस राइटर की। यहां पर देख सकते हैं ओपन ऑफिस राइटर मैंने ओपन किया। अगर आपको टेबल बनानी है तो सिंपली कंट्रोल के साथ फंक्शन बटन F12 आपको प्रेस करना है। अगर आप टेबल बनाना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पर रहते हुए कंट्रोल के साथ F12 button press कीजिए। जैसे ही प्रेस करेंगे तो ये इंसर्ट टेबल वाली विंडो ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर रो और columns की संख्या दी गई है। आप यहाँ से टैब बटन प्रेस करके यहाँ आ सकते हैं, कॉलम रो वगैरह वगैरह चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे दो रो दो कॉलम दिया हुआ था, मैंने तीन कॉलम दो रो कर दिया और एंटर प्रेस कर देंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं तीन columns और दो रो बन गए हैं। अब आपको डिलीट करना है, ठीक है। और प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर राइट क्लिक करने के बाद इसमें कहीं डिलीट दिखाई नहीं पड़ता है। देख सकते हैं इसमें आपको कहीं भी डिलीट नहीं नजर आएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर ये विंडो ओपन हुई होगी आपके पास इस तरीके से। आप यहाँ पर जाएंगे तो ये दिया हुआ है डिलीट columns. तो अगर आपको कॉलम डिलीट करना है तो कॉलम पे चले जाइए और यहाँ से कॉलम को डिलीट कर दीजिए। एक कॉलम डिलीट हो गया, ठीक है। अगर आप रो डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पे चले जाइए, रो को डिलीट कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ डिलीट रो पे क्लिक कर देता हूँ, एक रो डिलीट हो गई, ठीक है। ये क्या है, यहाँ पे इंसर्ट कॉलम। अगर आप कॉलम इंसर्ट कराना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, तो एक कॉलम और इंसर्ट हो जाएगा। अगर आप एक और इंसर्ट कराना चाहते हैं तो फिर क्लिक कर दीजिए, एक और हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से आप कर सकते हैं। अगर आप एक रो इंसर्ट कराना चाहें तो यहां पर जाकर के करा सकते हैं, क्लिक कर दीजिए, एक रो भी इंसर्ट हो गई, देख सकते हैं, ओके। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। अब ये विंडो जब गायब हो जाएगी तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो फिर ये विंडो ओपन हो जाएगी। कहीं कहीं ओपन ऑफिस राइटर में ये नीचे दिखाई पड़ती है, ठीक है। तो आप नीचे भी देख सकते हैं, अगर आपको ना दिखाई पड़ रही हो तो नीचे शायद ये आ जाती है, तो वहां पर आप नीचे भी जा सकते हैं, ठीक है। अगर आप कलर करना चाहते हैं, जैसे ये जो सेल दिख रही है आपको, यहाँ पर आप कोई कलर अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ से जाकर के आप कल, कलर भी अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर जाएंगे तो बैकग्राउंड कलर मिल जाएगा। अगर आप रेड कलर देना चाहते हो, देखिए इसमें रेड फिल हो गया। अगर इसमें कुछ और देना चाहते हैं तो इसमें कुछ और फिल कर सकते हैं, लाइक ग्रीन कर देते हैं, तो ये देखेंगे यहाँ पे ग्रीन कलर अप्लाई हो गया। फिर इसमें कुछ और देना है तो यहाँ से कोई और कलर अप्लाई कर दीजिए, तो यहाँ पर क्लिक करिए और यहाँ से ये कलर अप्लाई कर देता हूं मैं। तो इस तरीके से कलर भी अप्लाई कर सकते हैं। ये बहुत आसान है, बहुत ईजी है। I hope की बात समझ में आ गई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे शेयर कर सकते हैं। Okay, thank you for watching this video.